गज़ा में बंधकों के शव मिलने के बाद अब इसे लेकर आरोप प्रतारोप का दौर जो है वो शुरू हो चुका है हमास अपनी बात इसे लेकर कह रहा है वहीं पर इसरेल अपनी बात इसको लेकर कह रहा है लेकिन इसी बीच हम आपको बता दे एक बड़ी खबर सामने आई है वो भी तुर्की से जुड़ी हुई क्या है ये बड़ी खबर बाच्चुत करने के लिए मयंग मेरे साथ जुड़ गाए है मयंग क्या खबर मिल रही है ये सब कुछ तो हो रहा है हमने देखा गजा में जिस तरसे शव मिला उसके बाद इसरेल अपनी तरफ से बयान दे रहा है यानि की नेतिन याहू अपनी तरफ से बयान दे रहे है हमास के प्रवक्ता अपनी तरफ से बयान दे रहे हैं लेकिन इस बीच कहा जा रहा है कि कुछ बड़ी ख़बर आई है हमारे दर्शकों को बताईए इस तरह आप जिस बड़ी ख़बर की बात कर रहे हैं ये तुर्की से आई है और तुर्की के राश्पती मैं सबसे पहले आपको उनका बयान बताता हूं कि उन्होंने क्या कहा है तुर्की के जो राश्पती है एर्दोवान उन्होंने कहा है कि अगर इसराइल के पास आईरन डोम सिस्टम है तो हमारे पास steel dome system होगा और हमारा steel dome system पूरी तरह से तयार है देखिए कहा जा रहा है कि जिस तरह से इसरेल का iron dome system है जो कि defense system है उसी तरह तुर्किये ने steel dome system तयार किया है और ये steel dome system जो है वो तयार किया है और ऐसा कहा जा रहा है, कुछ एक्सपर्ट्स ये मान रहे हैं, कि तुर्किये ये स्टील डॉम सिस्टम को हिजबुला और हुटी को दे सकता है अब से कुछ दिनों पहले इरान में बड़ी बैठक हुई थी, उस बैठक में तुर्किये के कई प्रतिनिदी शामिल थे और इरान के अधिकारी शामिल थे बताया जाता है कि इस बैठक में, इस मीटिंग में इस स्टील डॉम सिस्टम को लेके काफी चर्चा हुई थी और उसके बाद अब ये तुर्किये के राश्पती का बयान सामने आया है अच्छा, इसके क्या खासियत है वो भी हमारे इदर्शों को बताया है और गाजा पे स्ट्राइक होती थी लेकिन देखिए ये सिस्टम अगर स्टील डॉम सिस्टम हिजबुला को मिल जाता है और इसे लिबनन के सीमा पे तैनात कर दिया जाता है तो उसके बाद अगर इसरेल की कोई मिजाइल जो है अगर लिबनन में फायर होती है या हिजबुला के किसी ठिखाने पे फायर होती है या फिर इसराइल का कोई फायर जेट अगर लिबनन के सीमा के अंदर जाता है स्ट्राइक करने के लिए तो उसके लिए बड़ा खत्रा पैदा हो जाएगा क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि जैसा खुद और्दुवान कह रहे हैं तुर्की के राश्पती कह रहे हैं कि यह जो स्टील डोम सिस्टम है यह अब तक का सबसे आधुने जो है एडवानस एर डिफेंस सिस्टम होगा और यह बिल्कुल उसी तरह से काम करेगा जिस तरह से आईरन डोम करता है शील्ड की तरह जैसे अभी हिजबुला की तरफ से जो रॉकेट्स या मिजाइल सफायर होती है उसको आईरन डोम हवा में इसराइल का तबाह कर देता है बिल्कुल ऐसा ही सिस्टम होगा स्टील डोम सिस्टम और देखिए उसका नाम आईरन डोम है तो शायद इसका नाम स्टील डोम रखा गया है उसको एक प्रकार से टक्कर देने की है तुर्किये जो है वो है तो नेटों का सदस से लेकिन उसके बाद भी आप देखे पिछले कुछ वर्ट से तुर्किये के राश्पती की तरफ से जो बयान आए है उससे एक बात तो साफ है कि तुर्किये जो है अब इस पूरे मामले में चाहे वो युक्रेन वार होए चाहे वो ये मिडिल इस्ट में जो लड़ाई चल रही है इसमें हिजबुल्ला और इस्रेल की लड़ाई हो इसमें तुर्किये ने अपना स्टैंड अप को साफ कर दिया है और वो जो है पूरी तरह से एरान और रूस के साथ खड़ा दिखाई दे रहा है तो ऐसा माना जा रहा है कि अब इसकी क्या वज़ा है सवाल यह उठता है कि आखित तुर्किये ऐसे ऐसे अनुमान क्यों लगाए जा रहा है कि अपने वर्चस्व को बढ़ाना है तो सिर्फ इसके पीछे कि क्या यही मन्चा है क्या है कि इस पूरे इलाके में एक जो बोर कि मतलब दो पक्ष एक तरफ एरान है एक तरफ अमेरिका और इस्रेल है तो देखिए क्या है जो इस्लामिक कंट्रीज है उनके उपर एक बड़ा यह सवाल है उनके लिए कि आखिर किसका साथ दिया जाए तो अब जैसे साओधी अरब है या फिर अमेरिका है यह अगर इनके साथ खड़ा हुआ है इस्रेल के साथ आप देखिए जॉर्डन भी जो है जॉर्डन पहले तो जॉर्डन में अमेरिका के बेस भी है जॉर्डन जो है वो माना जाता था कि अमेरिका और इस्रेल का साथ द अब देखिए हुती जैसे है लाल सागर में हुती ने पिछले 24 गंटे में दो बड़े ओयल शिप्स को निशाना बनाया है और बताया जा रहा है कि इसमें एक पनामा का शिप था और दूसरा साओधी अरब का ओयल शिप था और इसको दोनों को हुती ने टारगेट किया दोनो को तबाह कर दिया और हुती की तरफ से बिल्कुल साफ कहा गया है कि जो कंट्रीज अमेरिका के साथ हैं वो हमारी दुश्मन है तो हुती जो है वो लाल सागर में लगातार निशाना बना रहा है उसके बाद पिर अमेरिका की तरफ से भी बड़ी स्ट्राइक वी और बताया अटैक हुआ है यह कल अटैक हुआ है इसमें कफर योवल एक जगा है जो कि उत्तरी इसरेल में है नौर्थ इसरेल में है यहां पे एक रॉकेट से बड़ा सटीक फायर किया गया और एक चेक पोस्ट इसरेल की तभा कर दी गई तो देखिए हिजबुल्ला की तरफ से रॉक इसकी रक्षा करना है जो रॉकेट गिर रहे हैं इसको लेके आरेंड डोम पे भी सवाल उट रहे हैं ऐसे में जब यह ख़बर आती है कि तुर्किये जो है वो अपना स्टील डोम तयार कर लिया है और वो हिजबुल्ला को दे सकता है तो यह नेतनियाहु के लिए एक भागनी पड़ी है अपने आवाम से अपने लोगों से और उन्होंने ये भी कहा है कि देखे इसका बदला लिया जाएगा हलाके हमास की तरफ से कहना है कि जो शव बरामत हुए है घजा से वो जान बूचकर इसराइल ने इन बंदियों को मारा है और वो हमें ब्लेम कर रहे हैं इस बारे में इस तरह का बयान हमास के तरफ से आया है लेकिन ये बयानों का दौर लगातार चल रहा है मयंग लेकिन इस बीच हम ये मान के चले कि अभी तो चलिए घजा में युद्ध बिराम की इस्तिती है और इसके बाद जो तैयारी आस पास के शित्रों में देखी जारी चाहे खूती द्वारा हो या फिर हिस्बॉल्ला के द्वारा हो या और भी हमास भी दीरे-दीरे कुछ ना कुछ करी रहा है ऐसे में हम ये मान के चले कि जो आगे आने वाले दिन हैं वो इस्रेयल के लिए भी चुनाथी भरे होंगे और उस पर से आपने जो तुर्के वाली खबर दी, वो उसके लिए चिंता का सबब. इसराइली आवाम भी अपने प्रधार मंतरी से पूछ रही है कि क्या कोई बीच का रास्ता नहीं निकल सकता है, तो क्या जिस तरह की बात अभी तक बहुत अग्रेसिव दिखाई दे रहे हैं नितनियाहू, इतने विरोध के बात भी अपने घर में, तो लगता नहीं कि कोई बाचित होगी, क्या आपने आवाम को ओवरलुक करके आगे बढ़ेंगे और हमला होगा? लेकिन नेतन याहू जो है, वो इस बात को लेके अडे हुए हैं कि जो है, वो गजा पे स्ट्राइक होगी और अभी भी इस्रेइल का ओपरेशन आगे बढ़ेगा. तो अब ये आने वाले कुस दिनों में, जैसा आप बता रही हैं कि अगले जो है, जैसी ये सीस फायर हटत से रिस्टोर करने के लिए, क्या कोई बड़े ऑपरेशन को की शुरुवात करते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है. और दूसरी चीज ये भी है, निलू की अगर कोई बड़ा ऑपरेशन होता भी है, तो उसका कितना फायदा इस्रेइल को होगा, क्या बंधकों को कि उनका एक बड़े कमांडर ने, मीडिया के सामने और एक कैमरे के सामने एक बयान उन्होंने दिया, कि देखिया ऐसा है कि अगर इस्रेइल पहुचता है बंधकों के पास तो हम उन्हें मार देंगे. इस तरह कि खबरों के बीच में नितन्याहू प्रेस कांफरेंस करके कह हैं, दुख तो हैं हमें, लेकिन हम इससे बड़ा हमला करेंगे, हमास के इसका बदला लेंगे, इन सब के बीच में जो बंधक है, उनकी रहाई का आगे कोई रास्ता दिखाई दे रहा है क्या? इस यह ना हमास को मंजूर है, ना एक बंधकों के रहाई की बात हो रही है, चाहे वो कि यहां पर बंधकों की रहाई का रास्ता तुरंत खुलता दिखाई दे रहा है इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी आप बने रहे हैं हमारे साथ